नमस्कार, मैं मोनाली पांडे और आप देख रहे हैं न्यूज़ 28। स्वागत है आप सभी का हमारे एपिसोड बात सियासत की में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिरकार वर्तमान में सियासत में कौन सा मुद्दा सबसे ज़्यादा गरमाया हुआ है। लखीमपुर खीरी मामले पर राहुल गांधी सरकार और मीडिया पर बरसे, कहा जिससे सवाल पूछना चाहिए उन्हें दरकिनार करके आप हमसे सवाल पूछ रहे हैं। जी हाँ, कांग्रेस नेता राहुल गांधी उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी जाने से पहले उन्होंने राजधानी नई दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपनी बात रखी। जहां एक ओर राहुल गांधी ने सरकार पर निशाना साधा, वहीं दूसरी ओर मीडिया को अपने आड़े हाथों लिया। कहा, मीडिया अपनी जिम्मेदारी भूल गई है और वो हमसे सवाल पूछ रही है। राहुल गांधी ने कहा कि विपक्ष का काम दबाव डालना होता है। सरकार चाहती है कि हम इस मुद्दे पर ना बोलें और ना ही उन पर प्रेशर बनाएं। हाथरस में भी कुछ ऐसा ही हुआ था। अगर हम वहां ना जाते तो जिन्होंने बलात्कार किया था वो छूट जाते। और अगर बात करें किसान मुद्दे की, तो इस मुद्दे को अगर हम ना उठाते तो विधायक के बेटे के बारे में ना पता चलता और वो भाग जाता। हमने इस मुद्दे पर दबाव डाला क्योंकि किसानों को लेकर गलत सवाल उठाए गए थे। राहुल ने आगे कहा कि मीडिया अपनी जिम्मेदारी भूल गया है। उन्होंने मीडिया को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि आप लोग हमसे सवाल पूछते हो, लेकिन आप लोग अपना काम भूल गए हैं। देश के संवैधानिक ढांचे पर सरकार ने कब्जा कर लिया है। आप जानते हैं कि मीडिया को किस तरह से कंट्रोल किया गया है। आगे राहुल गांधी ने कहा कि हमें मारपीट और जबरदस्ती से कोई फर्क नहीं पड़ता। जी हाँ, राहुल गांधी ने कहा प्रियंका या मुझे मारपीट या जबरदस्ती से कोई फर्क नहीं पड़ता है। उन्होंने कहा कि हमें इसकी ट्रेनिंग है। राहुल ने कहा कि आप हमारे साथ जो कर लें, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। राहुल ने आगे कहा कि मैं वहां जाकर जमीनी हकीकत समझना चाहता हूं, इसीलिए हम लोग लखनऊ जा रहे हैं।